साथ्यों सिलंपूर हो जामिया हो या फिर शाहिनबार बीते कई दिनों से citizenship amendment bill को लेकर possession हुए क्या ये possession सिर्फ एक संयोग है जी नहीं ये संयोग नहीं ये प्रयोग है इसके पीशे राजनीती का एक ऐसा डिजाइन है जो राष्ट के सोहाद को खंडित करने के इराजे रखता है ये सिर्फ एक कानून का विरोध होता है तो सरकार के तमाम आश्वास उनों के बाद ये समाथ तो हो जाना चाहिए था लेकिन आम आजबी पार्टी और कंडिर्स राजनीती का खेल खेल रहे हैं और वह सारी बाते अब उजागर हो चुकी है सम्मिदान और तिरंगे को सामने रखते हुए ज्यान बाता जा रहा है और असली साजी से ज्यान हताया जा रहा है साथ यो हमारा सम्मिदान ही देश की न्याइपारी का हमारी अदालतों का अधार है सम्मिदान की बावना के अनुरुपी नयाले चलते हैं लोगों के इंसाब देते हैं समय समय पर अलग अलग के सो में अदालतों की हमारे देश की सर्वोच अदालत की बावना यही रही है कि विरोध प्रजर्शनों से सामान्य मानवी को दिक्कत न हो देश की संपत्ति का नास न हो प्रजर्शनों के दोरान फुई हिंसा तोफोर आजनी पर हमेशा सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट ने अपनी नाराग्जी जताई है लेकिन यह लोग अदालतों की परवा नहीं करते हैं यह कोर्ट की बात ही नहीं मानते और बाते करते हैं सम्मिदान की जिस सम्मिदान ने न्याई पालिका को बनाया और न्याई पालिका जो कह रही है उसको मैंने को तयार नहीं और दुनिया को सम्मिदान दिका रहे है अब देखिए इस वज़े से कितनी दिक्कत हो रही है दिल्ली से नोईरा आने वा जाने वाले लोगों को दिल्ली की जनता इसे देख भी रही है समझ भी रही है वो चूप है साइलेंट है और वोट बेंकी इस राजनीती को देखकर दिल्ली का नागरी गुस्से में भी है साथ्यों इस मानसिक्ता को साथ्यों इस मानसिक्ता को यहीं रोकना जरूरी है साजिस रतने वालों की ताकत मड़ी तो फिर कल किसी और सडाक किसी और गली को रोका जाएगा हम दिल्ली को इस अराजक्ता में नहीं छोड़ सकते हैं इसको रोकने का काम सिर्फ दिल्ली के लोग कर सकते हैं कि बाज़पा को दिया हर बोट यह करने की ताकत रखता है वही कर सकता है